हेलो फ्रेंड्स, आज आपको बताया जाएगा Artizone-S injection के बारे में, जिसके अंदर साल्ट आता है phenylbutazone and sodium salicylate. देखो ये इंजेक्शन पशुओं में कैसे लगाया जाता है, इसका फ़ायदा क्या है। पशु में यदि आप किस तरह के रोगों के अंदर इस इंजेक्शन का प्रयोग करते हैं तो पशु में बेटर रिजल्ट मिलता है। वीडियो को स्किप करके में देखना, पूरा देखना। देखो Artizone-S injection कई इस तरह की बीमारियां हैं जिसको इस इंजेक्शन से आप कंट्रोल कर सकते हैं, जिस तरह से सौ एम एल का इंजेक्शन आपको दिख रहा है। देखो ये इंजेक्शन पशु में किसी भी तरह के आर्थराइटिस यानी जोड़ों में दर्द है, सूजन है, चलने में दिक्कत करता है, लंगड़ा करके पशु चल रहा है, तो आप इस इंजेक्शन का प्रयोग पशु में करवा सकते हैं। किसी भी तरह की लंगड़ाहट हो, चाहे वायरल हो, कहीं चोट की वजह से हो या कोई इस तरह का इन्फेक्टेड हो, कोई भी दिक्कत हो जाती है तो आप इस इंजेक्शन का प्रयोग अपने पशुओं में करवा सकते हैं। कहीं पर यदि सूजन आ गई शरीर के ऊपर, कहीं पर चोट लग गई, कहीं पर पशु गिर गया, तो उस स्थिति में भी आप इस इंजेक्शन का प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं। इसी के साथ यदि पशुओं में देखा होगा कि कई बार इस तरह की दिक्कत हो जाती है कि पशु कहीं पर गिर जाता है, उसकी वजह से उसका मांस फट जाता है, तो यदि मांस का कुछ भाग फट गया है या चलने में दिक्कत करता है तो आप इस इंजेक्शन का प्रयोग पशुओं में करा सकते हैं। या कहीं पर यदि पशु का कुछ भाग, शरीर का कुछ भाग यदि फ्रैक्चर हो जाता है तो उस स्थिति में भी इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है। देखो कहने का मतलब है यदि इस इंजेक्शन का प्रयोग कहीं पर भी यदि पशु में चोट, लंगड़ाना, शरीर का कुछ भाग इस तरह की जहाँ पर स्वेलिंग आ गई, या पशुओं में जिस प्रकार से टेम्परेचर बढ़ गया, चोट की वजह से तापमान बढ़ गया, बुखार आ गई, तो भी आप इस इंजेक्शन का प्रयोग उन पशुओं में करवा सकते हैं। देखो ये इंजेक्शन यदि जैसे बड़े पशु हैं, लार्ज एनिमल्स हैं, उनमें आप जैसे गाय भैंस हैं तो उसमें आप ये पंद्रह एम एल से लेकर के पच्चीस एम एल तक इसकी डोज आप एक एम एल पर बीस के जी बॉडी वेट रख सकते हैं। जिन पशुओं का वजन बीस के जी है, भेड़ बकरियों में तो आप इसे एक एम एल, चालीस के जी है तो दो एम एल। इसी तरह से यदि बड़े पशुओं का वजन बॉडी वेट पाँच सौ के जी है तो पच्चीस M L. Only on intramuscular, इस इंजेक्शन को सिर्फ और सिर्फ इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगाना है। ये छोटे से बड़े पशुओं में, भेड़ बकरियों में भी हो, चाहे गाय भैंस घोड़े ऊँट, इन सभी में आप इस इंजेक्शन का प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं। वैसे ये इंजेक्शन पशुओं के लिए सेफ रहता है। यदि आप एक डोज अब लगा दी तो आप इस इंजेक्शन की 24 घंटे के अंतराल में आप इस इंजेक्शन की डोज रिपीट कर सकते हैं। ये लगातार यदि आप इस इंजेक्शन को लगातार दो से तीन दिन यदि आप प्रयोग करेंगे तभी आपको बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि कई बार यदि किसी तरह की स्वेलिंग आ गई, चोट आ गई, लंगड़ा करके चल रहा है, उसमें आपने एक डोज लगा दी तो रिजल्ट कम मिलेगा। लेकिन यदि आप लगातार तीन दिन यदि प्रयोग करें तो सबसे बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। अदर आप जो सपोर्ट थेरेपी के तौर पर यदि अदर जो इंजेक्शन लगा रहे हैं तो वो इंजेक्शन लगाएंगे तो आपको और भी अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। इसी तरह से यदि कोई भी इंजेक्शन आएगा जो बेटर रिजल्ट देता है उसके बारे में इस चैनल में शॉर्ट में वीडियो आपको मिल जाएगी। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक है, वेटरनरियन है, उनके साथ शेयर करें। इसी तरह की आपको वीडियो इस चैनल पर किसी इंजेक्शन के बारे में ऐसे मिलते रहेंगे। इसी तरह से वीडियो देखते रहेंगे। Thanks, धन्यवाद।